Welcome to Gopal study point. दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन के सब टॉपिक पर्यावरण संरक्षण का, जो कि दोस्तों नए सिलेबस के अनुसार है। और दोस्तों इस टॉपिक से हमने 35 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को लिया है, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। और दोस्तों यदि आप अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो मेरे चैनल से जुड़ने के लिए आप सब्सक्राइब का एक बटन नीचे की तरफ दिखाई देगा, वीडियो के ठीक नीचे लाल बटन होगा सब्सक्राइब का, आप सिंपली उसको प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे वो लाल बटन भूरे रंग में बदल जाएगा और साथ के साथ उसके एक घंटी का निशान बन के आएगा, उसको भी आपको प्रेस करना है, सो that आपको मेरे आने वाली वीडियो के डेली अपडेट्स, जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिलेगी, वो भी दोस्तों बिना किसी सर्च के। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक पर्यावरण संरक्षण। तो दोस्तों जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, क्वेश्चन नंबर वन है राष्ट्रीय हरित अधिकरण, जिसको नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एनजीटी बोलते हैं, का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। और स्थापना कब हुई थी इसकी, ये भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी कि एनजीटी की जो स्थापना हुई थी वो राष्ट्रीय अधिकरण हरित अधिकरण एक्ट के तहत 18 अक्टूबर 2010 को हुई थी। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो कार्य होता है, इसका जो प्रमुख कार्य है वो क्या है, कभी-कभी इसका कार्य भी पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों इसका प्रमुख कार्य होता है कि यह पर्यावरण, पर्यावरण संबंधी, पर्यावरण से जुड़े सभी मुद्दों पर प्रभावी रूप से व जल्दी से जल्दी निराकरण करता है और ख़ास तौर पर पर्यावरण के अंतर्गत जंगलों की सुरक्षा और संरक्षण सुनिश्चित करने का काम करता है। तो दोस्तों इस टॉपिक में सबसे ज़्यादा और most important current topic, current जो क्वेश्चन है वो बनता है दोस्तों कि एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं। तो एनजीटी के जो दोस्तों वर्तमान अध्यक्ष हैं, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। जस्टिस आदर्श कुमार गोयल जो कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं। और दोस्तों इन्होंने ही एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष पद की शपथ ली है।
तो दोस्तों इस तरह से इतनी जानकारी हमें इस एनजीटी से टॉपिक से मिलती है और जो कि हमें याद रखनी है। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो का मुख्यालय कहाँ पर है? दोस्तों इसका भी मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान जिसको एन ई आर आई कहाँ पर स्थित है? एन ई आर आई होता है जिसको national environmental environment research institute बोलते हैं, नेशनल इन्वायरमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? नागपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, भारतीय संविधान के किस संशोधन में पर्यावरण की सुरक्षा संबंधी मुद्दे हैं? तो दोस्तों बयालीसवें संशोधन में, बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत हमारे पर्यावरण की सुरक्षा संबंधित मुद्दे आते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीसों घंटे ऑक्सीजन प्राप्त प्रदान करने वाले पौधे हैं, जो चौबीसों घंटे ऑक्सीजन देते हैं ऐसे पौधे हैं नीम और पीपल। पीपल और नीम दो ऐसे पौधे हैं जो चौबीसों घंटे ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों प्रसिद्ध जो चिल्का झील है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है और यहाँ पर भारतीय नौसेना का एक बेसिक ट्रेनिंग सेंटर भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर निर्मित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें कभी-कभी किसी एक का पर्टिकुलर का नाम देकर पूछ लिया जाता है। तो ये चंबल नदी पर है। कभी जवाहर सागर, कभी राणा प्रताप सागर या फिर कभी गांधी सागर जलाशय के नाम से पूछ लिया जाता है। तो ये चंबल नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वेबना वेबा नद झील किस राज्य में स्थित है? वेम्बा सॉरी वेम्बा नद, वेम्बा नद झील किस राज्य में स्थित है? तो ये है दोस्तों वेम्बा नद केरल राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों ओजोन से रिलेटेड मैं आपको एक और क्वेश्चन बता देता हूं कि पृथ्वी व पर्यावरण के लिए जो ओजोन की परत होती है, जो ओजोन की परत होती है वो पृथ्वी व पर्यावरण के लिए एक सुरक्षा कवच का कार्य करती है, जो कि सूर्य की खतरनाक पराबैंगनी किरणें जिसको हम अल्ट्रावायलेट रेज बोलते हैं उनसे हमें बचाती है। और दोस्तों कभी-कभी इस पर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाली गैस कौन सी है। ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, नोट डाउन कीजिए कि ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाली गैस कौन सी है, तो वह है दोस्तों हेलोजन गैस और क्लोरोफ्लोरोकार्बन। कौन सी गैस? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको हम सी एफ सी के नाम से भी बताते हैं या बोलते हैं या पुकारते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 22 मार्च को। विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च। ये दिवस दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखने हैं, इनमें से एक क्वेश्चन अवश्य ही पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुनैन नामक दवाई प्राप्त होती है। तो कुनैन जो नामक दवाई होती है वो सिनकोना पौधे से प्राप्त होती है। और दोस्तों कुनैन से हमारी ज्वर रोधी, मलेरिया रोधी, दर्दनाशक आदि के प्रयोग में जो इसकी जो औषधि बनती है वो प्रयोग की जाती है। और ये दक्षिणी अमेरिका के पेड़, दक्षिणी अमेरिका में जो पेड़ पाया जाता है सिनकोना के पेड़ की छाल से प्राप्त होती है। तो इतनी जानकारी हमें इस क्वेश्चन से रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोस्तों इसमें हमें कंफ्यूज नहीं होना इस क्वेश्चन में, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों यदि क्वेश्चन पूछा जाता है हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तब हमें लिखना है दोस्तों, या तब हमें ऑप्शन पर टिक करना है कंचनजंगा। और यदि दोस्तों पूछा जाता है भारत में, यदि भारत में पूछा जाता है तो भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो केटू गॉडविन ऑस्टिन है, क्योंकि ये हिमालय की सहयोगी पर्वत श्रृंखला है। तो इस तरह से हम यदि हिमालय की चोटी पूछा जाता है तो हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कंचनजंगा है। और यदि भारत में पूछा जाता है भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो केटू गॉडविन ऑस्टिन है। तो इतना हमें याद रखना है दोस्तों, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो भारत में सर्वाधिक जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, ये हमें याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, दही निर्माण हेतु सूक्ष्म जीव कौन सा होता है? तो इसको बोलते हैं लैक्टोबैसिलस। और दोस्तों दही से क्वेश्चन बनता है, लैक्टोबैसिलस होता है। और यदि पूछा जाए कि दूध की शुद्धता को कौन सा मीटर मापता है, तो लैक्टोमीटर का यूज़ करते हैं दूध की शुद्धता को मापने के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? तो लैंड स्टीनर ने। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जितने भी ये खोज करता है रिगार्डिंग जो हमारे पर्यावरण से रिलेटेड है उन सभी को आप याद कीजिए, क्योंकि 100% एक खोजकर्ता का नाम अवश्य ही पूछा जाता है। तो रुधिर वर्ग की जो खोज किसने की थी, वो लैंड स्टीनर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ओजोन परत पाई जाती है। तो ओजोन परत पाई जाती है कहाँ? समताप मंडल में, समताप मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डेंगू रोग का वाहक है। तो डेंगू रोग का जो वाहक होता है वो एंडीज मच्छर होता है। कौन सा? एंडीज मच्छर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टाइगर स्टेट किस राज्य में है? तो दोस्तों टाइगर जो स्टेट है वो मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? तो मध्य मंडल के नाम से पुकारी जाती है, मध्य मंडल वायुमंडल की सबसे ठंडी परत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 21 मार्च को, 21 मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है दोस्तों 22 अप्रैल को। ये हमें याद रखना है दोस्तों, क्योंकि ये काफ़ी कन्फ्यूजन वाले क्वेश्चंस होते हैं, इसलिए इनको 2 से 3 टाइम्स यदि हम बार-बार इनको देखेंगे और बार-बार इनको दोहराएंगे, बार-बार रिपीटेशन करेंगे, रिवाइज करेंगे, तो ये इजीली आसानी से याद हो सकते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं next, smoke city of India किसे कहते हैं? स्मोक सिटी ऑफ इंडिया कहते हैं दोस्तों कोलकाता को, कलकत्ता जिसको बोलते हैं कोलकाता, उसको बोलते हैं smoke city of India. Next question, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय वन्य जीव संस्थान है दोस्तों देहरादून में स्थित है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1982 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, काले वन कहाँ पाए जाते हैं? तो काले वन पाए जाते हैं दोस्तों जर्मनी में। कहाँ पाए जाते हैं? जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है और इसका जो दूसरा नाम है वो हेली नेशनल पार्क भी इसको बोलते हैं। और दोस्तों इसकी खासियत है कि बंगाल बाघ, यानी कि बंगाल के जो बाघ थे उनकी रक्षा के लिए बनाया गया था, बंगाल बाघ की रक्षा के लिए बनाया गया था। उत्तराखंड के नैनीताल में है और हेली नेशनल पार्क के नाम से भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, समताप मंडल का ताप कितना होता है? तो ये नोट डाउन करना है दोस्तों, माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड होता है समताप मंडल का तापमान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वायुमंडल का न्यूनतम तापमान कितना होता है? तो वायुमंडल का जो न्यूनतम तापमान होता है यानी कि मिनिमम जो टेम्परेचर होता है वो होता है दोस्तों माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा की पहली संगोष्ठी कब आयोजित की गई? तो ये की गई थी दोस्तों 1972 में, 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैव प्रदूषण उत्पन्न करने वाले दो प्रमुख जीवों के नाम बताइए। तो इसमें दोस्तों एक आता है बेसिलस एंथ्रेसिस और दूसरा होता है दोस्तों पिस्सू। तो इस तरह से हमें इनके दोनों के याद नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जल प्रदूषण को रोकने के लिए प्रयुक्त रासायनिक पदार्थ कौन सा है? तो ये दोस्तों ब्लीचिंग पाउडर है। अक्सर हमने देखा होगा कि हम पानी की टंकियों में पानी को प्रिजर्व करने के लिए ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ करते हैं और ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ बहुत ज़्यादा जगह पर किया जाता है जिससे कि जल को प्रदूषित होने से बचाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पारिस्थितिक तंत्र की संरचना किन दो घटकों के सम्मिलन से हुई है? तो इसमें दो घटक आते हैं, एक तो जैविक घटक और दूसरा अजैविक घटक। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेल कितने प्रकार की होती है? तो सेल होती है तीन प्रकार की, जिसमें एक होती है आग्नेय सेल, अवसादी सेल और तीसरी होती है कायांतरित सेल। हमने बेसिक क्लासेस में, छोटी क्लासेस में हमने पढ़ा था दोस्तों कि आग्नेय सेल, अवसादी सेल और कायांतरित सेल होती है, तीन प्रकार की सेल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण कितने प्रकार का होता है? तो पर्यावरण दो प्रकार का होता है, एक तो भौतिक पर्यावरण, दूसरा होता है दोस्तों जैविक पर्यावरण। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पर्यावरण संरक्षण का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों पर्यावरण संरक्षण का जो उद्देश्य है वो है मानवीय क्रियाकलापों का नियमन एवं प्रबंधन करना। जो मानवीय क्रियाकलाप है उनका नियमन, उनको रेगुलेट करना और उनका मैनेजिंग करना, प्रबंधन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे and the last question of this video, वायुमंडल का पृथ्वी से जुड़ा होने का क्या कारण है? जो वायुमंडल पृथ्वी से जुड़ा हुआ है इसका क्या रीजन है, क्या कारण है, ये हमें बताना है। तो ये है दोस्तों पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण, पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण वायुमंडल का पृथ्वी से जुड़ा रहता है, वायुमंडल पृथ्वी से जुड़ा रहता है। तो दोस्तों इस तरह से हमने 35 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया है इस वीडियो में, और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और यदि आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, और वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसको शेयर कीजिए सो that उन दोस्तों तक भी ये सूचना पहुंच सके। और दोस्तों मेरी आपसे ये उम्मीद है और ये मैं आशा रखता हूं कि आप अपनी परीक्षा में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करेंगे यदि आप चैनल से, इस चैनल के माध्यम से भी जुड़े हैं और आप अपनी तैयारी भी, खुद की तैयारी भी कंटिन्यू जारी रखे हैं। तो दोस्तों मेरी उम्मीद है और मेरी आशा है कि आपको सफलता जल्दी से जल्दी मिलेगी। तो दोस्तों यदि आप अभी तक चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो प्लीज़ चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाइए और साथ के साथ एक घंटी का निशान भी आएगा, उसको भी प्रेस कीजिए सो that आपको वीडियो के अपडेट्स डेली मिलते रहें और आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकर आएंगे नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।